नमस्कार मैं आपके साथ अंजना और आप देखे हैं ताख खबरदार नियूस आईए एक नज़र डालते हैं कुछ खास खबरों करों सीएम का एलान भोपाल में बनेगा स्टेट मीडिया सेंटर पत्रकारों की बड़ी हुई बीमा प्रीमियम राशी सरकार भरेगी सीनियर जनलिस्ट को अब भी सजार रुपए समान दी मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चोहान ने कहा कि भोपाल के मालविये नगर में पत्रकार भवन बनाये जाएगा इसे नया सुरूप देंगे ये मौजन फैसिलिटी से लेस होगा सीम हाउस में मुख्यमंतरी ने गुरुवार्फ हुए पत्रकार समा गम में कई घोशनाएं की उन्होंने कहा कि बीमा कमपनी ने इस बार प्रीमियम की राशी 27 फीसदी बढ़ा दी गई है बड़ी हुई प्रीमियम राशी देना कई पत्रकारों के लिए कटनाई पैदा करे रहे हैं मुख्यमंतरी ने दावा करते हुए कहा इस चुनाव के बाद भी हम ही रहने वाले हैं लेकिन ये सब चीज़ें पहले ही पूरी कर दूंगा बात में भी इसे बढ़ाने का काम हम करेंगे स्टेट मीडिया सेंटर होगा नय पत्रकार भवन सीम ने कहा मालवी नगर में पत्रकार भवन तोड़ दिया गया जमीन वैसी ही पड़ी हुई है इस भवन को नया स्वरूप देने का संकल्प मन में आया है ये भवन स्टेट मीडिया सेंटर का स्वरूप लेगा यहां पत् सब्सक्राइब को समाने बीमारियों में अबी तक आर्थिक सायता का प्रावधान 20,000 रुपे था इसे बढ़ा कर चालिस अजार रुपे कर रहे हैं गंभीर बिमारियों के लिए 50,000 से बढ़ा कर इसको सीधा एक लाख रुपे किया जाएगा अगर और भी जरूरत होगी तो स पत्रकार के निधन पर उनकी पत्नी को 80,000 रुपे की सायता एक मुश्ट जी जाएगी अधी मानेता प्राप्त पत्रकारों को आवाश रण, वियाच अनुदान, योजना के अंतरगत अधिक्तम रण की सुविदा 25 लाक से बढ़ा कर 30 लाक रुपे की जाएगी अधी माने पत पत्रवेदी, रास्टी पत्रकारिता और संचार विश्विध्याले का सयोग लिया जाएगा, पत्रकार सुरक्षा कानून बनेगा, इसके लिए समेती गटित की जाएगी, समीती में पत्रकारों को भी रखा जाएगा, जिलों में भी पत्रकारों की कॉलोनी बनाने का रास् निकाल कर जहां हमारी सोसाइटी है पत्रकारों को जमीन देने की विवस्ता करेंगे लीगल जो भी रास्ता होगा निकालेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें